हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, जैसा कि आप जानते हैं, अभी हमने अपने चैनल पे शुरू किया है क्षेत्रमिति यानी कि mensuration की क्लासेस। इस टॉपिक के ऊपर गाइस ये हमारी सेकंड क्लास है और इस टॉपिक के अंदर हम सीखेंगे जो आपकी टू डी शेप होती हैं, थ्री डी शेप होती हैं, टू डायमेंशनल शेप और थ्री डायमेंशनल शेप, इनके AREA की हम बात करेंगे और थ्री डी शेप के अंदर हम कैसे VOLUME को कैलकुलेट करते हैं, ये सारी चीजें हम इस टॉपिक के अंदर सीखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो को और लेते हैं हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप देख रहे हैं, KVS PRT exam 2018 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। मैं आपको ये क्वेश्चन दिखा देता हूं। ये सेम आपका क्वेश्चन है 2018 का। ये क्वेश्चन पूछा गया था और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। और कुछ बच्चे कहते हैं कि सर क्या ये जो लेवल है, जो लेवल अभी आपको मैं करा रहा हूं, क्या ये ठीक रहेगा? देखिए ये बिल्कुल ठीक है। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी से आपको एक लेवल ऊपर रहना है, ठीक है, ना कि आपको एसएससी लेवल की तैयारी करनी है। एसएससी लेवल थोड़ा सा काफी एडवांस लेवल हो जाता है, समझ गए आप। चलिए चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, the ratio of the area of an equilateral triangle of side two A unit. क्या करना है आपको? आपको रेशो निकालना है। किस किस का? एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और जिसकी साइड आपको बताई गई है टू ए यूनिट। इसका रेशो किसके साथ निकालना है? To the area of a square, एक square के साथ निकालना है जिसका डायगोनल कितना है? टू ए यूनिट है। तो देखिए इस चीज को समझाने के लिए मैं आपके लिए यहां पे ड्रॉ कर देता हूं। एक तो आपका समबाहु त्रिभुज दिया है, इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया है, और दूसरा आपका एक square दिया है। इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड कितनी है? टू ए यूनिट, यानी ये भी टू ए है, ये भी टू ए, ये भी टू ए। आपको इसका AREA निकालना है और इसका भी AREA निकालना है और दोनों का क्या करना है आपको? रेशो निकालना है। square का आपको क्या दिया है? square का आपको डायगोनल दिया है। डायगोनल क्या होता है? जो इसका विकर्ण होता है, और ये कितना है? ये भी टू ए है। अब रेशो निकाल दीजिए। मैंने आपको पिछली वीडियो में फॉर्मूला बताया था। फॉर्मूला क्या था? इसका अगर आपको AREA निकालना है इसका, तो वो होता है रूट थ्री बाय फोर, जो आपकी साइड दी गई है ना, जो भी आपकी साइड दी गई है उसका square कर दीजिए। और इसका भी AREA होता है वन बाय टू, जो भी इसका डायगोनल है, डी फोर डायगोनल, उसका square कर दीजिए। अब यहां पे हमें साइड भी दी गई है और यहां पर हमें डायगोनल दिया गया है और दोनों का हमें रेशो निकालना है, तो बहुत सिंपल है। देखिए रूट थ्री बाय फोर तो ऐसे ही रहेगा, साइड का क्या हो जाएगा? साइड का square कर देंगे, यानी टू ए का square. इसका रेशो हम किसके साथ निकालने हैं? वन बाय टू डायगोनल के square के साथ। डायगोनल कितना है इसका? ये टू ए है। तो देखिए टू ए square से two A square cancel, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो यहाँ तो सारा कुछ कैंसिल हो गया, यहाँ पे बचा रूट थ्री अपॉन में टू, ठीक है। तो ये टू इधर चला जाएगा, तो रेशियो आ गया आपका रूट थ्री बाय टू। दिया है आपको ऑप्शन में, बिल्कुल दिया है, ऑप्शन सी दिया है। तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था बच्चों, और आपका ये क्वेश्चन नंबर 116 था, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया, ठीक है, समझ गए आप। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन बच्चों बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के आपके दो तरीके हैं, तो दोनों समझ लेना ध्यान से कि अगर क्वेश्चन चेंज होके आता है तो सेकंड वाला जो मेथड है वो भी आपको पता हो। तो क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में, the sides of an isosceles triangle are 10 centimetre, 10 centimetre and 12 centimetre. एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज कौन सा होता है, जिसमें दो भुजाएँ बराबर होती हैं, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ, यहाँ पर ये वाली और ये वाली दोनों भुजाएँ बराबर हैं, ठीक है। कौन कौन सी हैं, एक तो आपको 10 दी है और एक और 10 दी है, तो मैं मान लेता हूं ये भी 10 है और ये भी 10 है, और जो बच गई वो कौन सी है, ये 12 सेंटीमीटर है। आपको इसका AREA निकालना है। तो देखिए पहला तो तरीका यह है कि आप एक सीधा परपेंडिकुलर खींच लीजिए, ये हमेशा 90 डिग्री पर काटेगा इसको और ये सामने वाली भुजा को टू पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। ये पूरी 12 है ना, तो ये 6 और 6 हो जाएगी। अब आप इस वाले जो ट्रायंगल में ना, जिस पे मैंने मार्क किया है, इसमें आप पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए। ये आपको पता है 10 है, ये 6 है, तो आप इस परपेंडिकुलर की हाइट निकाल लीजिए, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे हम, परपेंडिकुलर की जो हाइट होगी वो होगी 10 का square माइनस 6 का square, ये कितना हो गया 100 माइनस 36, ये हो गया आपका 64। ये परपेंडिकुलर का square है, तो P आ गया आपके पास 64 का रूट हो जाएगा, तो यानी कि 8 सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। तो परपेंडिकुलर आपके पास 8 आ गया। तो अब बिल्कुल सिंपल हो गया आपके लिए। AREA ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, वन बाई टू इंटू में बेस इंटू में हाइट, ठीक है। तो वन बाई टू, बेस कितना है, बेस है आपके पास टोटल 12, हाइट अभी हमने निकाली 8, सॉल्व करेंगे इसको 6, एट सिक्स forty eight, forty eight centimetre square, तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो गया। समझ गए आप। ये है आपका फर्स्ट मेथड। कौन सा मेथड है, ये आपका फर्स्ट मेथड है। अब समझिए सेकंड मेथड को। सेकंड मेथड आपका बहुत अच्छा मेथड है और ये हर जगह आपका अप्लाई हो जाएगा। ये मेथड क्या कहता है कि आपको एस की वैल्यू निकालनी है और एस की वैल्यू होती है a plus B plus C by two. अब ये एस क्या बता दिया सर आपने, एस का मतलब होता है सेमी PERIMETER. ध्यान से समझ लेना, एक मिनट पेशेंस रख के आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे। एस का मतलब होता है सेमी PERIMETER, यानी कि मान लो एक ट्रायंगल है और इसकी तीन साइड हैं ए, बी और सी, ठीक है। इन तीनों को आप प्लस कर दो और उसका आधा कर दो तो आपका सेमी PERIMETER, अर्ध परिमाप, हिंदी में क्या कहेंगे इसको, अर्ध परिमाप हो गया, तो ये एस की वैल्यू होती है, ठीक है। और इसका एक फॉर्मूला होता है, AREA ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है एस S minus A, S minus B, S minus C और इसका आप पूरे का अंडर रूट कर दीजिए। ये फॉर्मूला आपका सबसे बढ़िया कहां पे यूज होता है, जहां पर आपको तीनों साइड दी गई हैं। यहां पे तीनों साइड दी गई है ना, अगर मान लो यहां पे कोई तीसरी साइड अलग होती, ये टेन होता, ये एट होता, ये ट्वेल्व होता, तो ये हमारा किस तरह का ट्रायंगल होता, ये हमारा स्केलन होता, यानी इसमें सारी अलग अलग हैं। तो यहां पे तो कोई भी फॉर्मूला नहीं लग सकता था, सिर्फ और सिर्फ आपका यही फॉर्मूला लगेगा। तो देखिए इसको मैं अब आपको यूज करके दिखाता हूं कि इसको हम कैसे यूज करेंगे। तो देखिए पहले एस की वैल्यू निकाल लीजिए, टेन, टेन और ट्वेल्व, ठीक है। तो इसका अर्ध परिमाप कितना आ गया, दस और दस बीस, बीस और बारह बत्तीस बटे दो, ये आ गया सोलह, ठीक है। तो एस की वैल्यू सोलह आ गई। अब आप इस वाले फॉर्मूले में रख दीजिए अंडर रूट एस, एस कितना है हमारा सोलह, फिर क्या लिखेंगे सोलह माइनस दस, सोलह माइनस दस, फिर सोलह माइनस दस और फिर आपका सोलह माइनस बारह। अब इसे सॉल्व कर दीजिए, यहां से रह गया आपका सोलह, सोलह में से दस गए छह, सोलह में से दस गए छह, सोलह में से बारह गए आपके चार। रूट से वो सारी चीजें बाहर आ जाएंगी जो आपके या तो पेयर में है या जिसका हमारा अंडर रूट होता है। तो देखिए सोलह का अंडर रूट क्या होता है, चार होता है। चार का अंडर रूट क्या होता है, दो होता है। छह और छह, दो छह बन रहे हैं, दो में छह, छह में से यानी एक छह बाहर आ जाएगा। अब आप इनकी मल्टीप्लाई करके देखिए, छह चौक चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस सेंटीमीटर square, सेम आंसर आ गया ना आपका। तो आपको मैंने दोनों मेथड बता दिए हैं, एक तो आपका फर्स्ट मेथड और सेकंड मेथड। सेकंड मेथड आपका हर जगह यूज हो जाएगा, समझ गए आप। बहुत ध्यान से आप इसे नोट कर लेना जहां पर भी आप अपने नोट्स बना रहे हो, ठीक है। चलिए बात करते हैं वो अपने थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहे हैं आपसे, एक आयताकार मेज का परिमाप 48 सेंटीमीटर है, यदि आयताकार मेज का क्षेत्रफल 128 सेंटीमीटर है तो मेज की लंबाई कितनी होगी। क्या कह रहे हैं आपसे, परिमाप आपको दिया है, तो ये होता है आपका two bracket L plus B, कितना दिया है आपको 48 दिया है। rectangle की बात कर रहे हैं हम। दूसरी चीज आपको दी है, आपको AREA दिया है। AREA का फॉर्मूला होता है लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, और ये कितना दिया है आपको 128 दिया है। तो आपको मेज की लंबाई बतानी है, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या बतानी है, लेंथ बतानी है। तो देखिए इसको सॉल्व करने के मैं आपको इसके भी दो तरीके बता देता हूं। पहला तरीका तो यह है आपका कि आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लो, ठीक है, फिर आप लेंथ निकाल लो, तो थोड़ा सा ये आपका लॉन्ग मेथड हो जाएगा। लेकिन हम आपको बताते हैं शॉर्ट मेथड, क्योंकि आपको कम से कम टाइम में उधर सॉल्व करना है, आपको ऑप्शन दिए होते हैं। तो इस क्वेश्चन को मैं आपको ऑप्शन से सॉल्व करना बताता हूं। तो देखिए यहां पर आपको बताया गया है two bracket L plus B, कितना आपको बताया है 48, यानी इसका परिमाप आपको 48 दिया है। अगर मैं सिर्फ एल प्लस बी की वैल्यू निकालूं यहां से, तो ये जो आपका टू है इधर किस में चला जाएगा, आपके डिवाइड में चला जाएगा, यानी एल प्लस बी की वैल्यू आ गई 24। तो पहली चीज आप इसे नोट कर लें। दूसरा, आपको लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ की वैल्यू भी दी है, ये कितनी है आपकी 128। अब इन दोनों चीजों पे ध्यान देना, पहले वाली चीज पे ध्यान दो, यानी लेंथ और ब्रेथ का जो प्लस है वो 24 है।
अब अपने ऑप्शन पे देखो, इनका टोटल अगर 24 है और लंबाई मान लेते हैं चारों सही है, तो अगर एक लेंथ है तो दूसरी की ब्रेथ कितनी होगी? ये 14 होगी, क्योंकि तभी आपका टोटल कितना बनेगा? 24 बनेगा। अगर ये 18 है तो दूसरी कितनी होगी? 18 और 6। अगर ये 16 है तो दूसरी कितनी होगी? ये 8 होगी। अगर ये 12 है तो दूसरी भी 12 होगी, तभी आपका जाके टोटल 24 बनेगा। सेकंड चीज इन्होंने एक और दी है कि इन दोनों का जो टोटल है वो 128 होना चाहिए। इनका AREA कैसे निकालेंगे हम? इन दोनों की मल्टीप्लाई करके, इन दोनों की। तो जिसका भी AREA 128 आ रहा होगा ना, वही आंसर सही होगा। 10 की 14 से करेंगे 140 आएगा, इसका मतलब ये तो गलत है। 18 की 6 से करेंगे 18 सिक्स होता है 108, ये भी नहीं है, हमारा 128 आना चाहिए। 16 की 8 से करेंगे 16 एट ज़ा 128 होता है, तो इसका मतलब ऑप्शन सी ही सही हो जाएगा, आपको आगे देखने की जरूरत ही नहीं है। यानी कि लेंथ कितनी है वो 16 सेंटीमीटर है। अगर ये ब्रेथ पूछता तो वो कितनी होती? वो 8 सेंटीमीटर होती। ये हमें यहां से पता चल गया। तो समझ गए आप? I think इस तरह के क्वेश्चन को ऑप्शन से सॉल्व करना सबसे बढ़िया रहता है, बजाय कि हम इक्वेशन बनाएं फिर उसको सॉल्व करें। ठीक है, समझ गए आप? चलिए तो फिर फोर्थ क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हैं, बिल्कुल आपका थर्ड क्वेश्चन की तरह ही है। क्या कह रहे हैं आपसे? एक आयताकार दुकान का परिमाप 60 मीटर है, एक शॉप है, उसका जो PERIMETER है वो कितना है? वो आपका 60 मीटर है। तो L प्लस बी की वैल्यू कितनी हो गई? 30 हो गई। आपको एक चीज और बताई है, इसका जो क्षेत्रफल है वो 200 मीटर है, ये मेज नहीं होगा, यहां पे दुकान होगा। तो L मल्टीप्लाई B ये कितना दिया है आपको? 200 दिया है। तो सेम उसी तरह से हम सॉल्व कर देते हैं। पहली चीज यहां पे ध्यान देना, इन दोनों का जो टोटल है, लेंथ और ब्रेथ का टोटल 30 आना चाहिए। यानी अगर ये 10 है तो दूसरी कितनी होगी? 20 होगी। 10 प्लस 20 तभी 30 बनेगा। अगर ये 20 है तो अगली कितनी होगी? 10 होगी। अगर ये 15 है तो अगली कितनी होगी? 15 होगी। और ये 12 है तो ये 18 होगा। ठीक है, तो लेंथ और ब्रेथ दोनों ही हमारे पास आ गई। अब हम ये देखते हैं कि किससे टोटल बन रहा है आपका 200। अगर हम इनकी मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो किससे आपका 200 बनेगा। तो 10 की 20 से मल्टीप्लाई करेंगे 200 आ रहा है, 20 की 10 से करेंगे 200 आ रहा है, 15 की 15 से करेंगे 225 आएगा, और 12 की 18 से करेंगे तो 216 आएगा। अब यहां पे हमारे दो आंसर सही आ रहे हैं, हमें 200 चाहिए था ना आंसर में, तो दोनों ही सही हैं। कैसा हो सकता है? नहीं, maths में सिर्फ एक ही आंसर सही होता है। अब ध्यान दीजिए यहां पर आपसे क्या पूछा है, चौड़ाई पूछी है, तो वो या तो 10 होगी या 20 होगी। तो अब ध्यान दीजिए, लेंथ और ब्रेथ इनके बीच में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जो लेंथ होती है वो कौन सी होती है, वो हमेशा लंबी वाली होती है, और बाकी जो छोटी वाली बची उसे हम कहते हैं ब्रेथ। कुछ बच्चों को ये कंफ्यूजन रहता है। अब मान लीजिए मैं इसे इस तरीके से ड्रॉ कर देता हूं। अब लेंथ कौन सी होगी? अब लेंथ होगी ये वाली, और छोटी वाली कौन सी होगी? ये ब्रेथ होगी। तो टेन और ट्वेंटी इनमें से चौड़ाई कौन सी होगी? आपसे चौड़ाई पूछी है, ब्रेथ पूछी है, तो छोटे वाली होगी ना, तो टेन सेंटीमीटर आंसर होगा आपका, ना कि ये वाला। ठीक है, तो A is the correct answer. समझ गए आप? समझ गए हैं तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन से पहले बच्चों ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जो भी बच्चे हमारे चैनल पे न्यू हैं आप सिंपली मुझे अपना नेम लिख के इस नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए, मैं आपको अपने ब्रॉडकास्ट सिस्टम से जोड़ दूंगा ताकि मैं जो भी टेस्ट वगैरह बनाता हूं वो मैं आपको शेयर कर सकूं, या जो कुछ भी मटेरियल कभी-कभी मैं बनाता रहता हूं तो वो आपको शेयर किए जा सकें। और KVS prt की कोई भी इंफॉर्मेशन मेरे पास आती है वो मैं आपको शेयर कर दूंगा इसी ब्रॉडकास्ट सिस्टम के जरिए। ठीक है, चलिए बात करते हैं अब अपने फिफ्थ क्वेश्चन की। फिफ्थ क्वेश्चन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो बच्चे कर सकते हैं इसको सॉल्व करके देखें। वीडियो को आप पॉज कर दें कुछ सेकंड के लिए, और मैं गारंटी लेता हूं सिर्फ जो maths में बच्चे अच्छे हैं, जिन्होंने प्रैक्टिस कर रखी है इस तरह के क्वेश्चन की, वही इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। हर बच्चा इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन हर बच्चा सॉल्व नहीं कर पाएगा, मैं दोबारा कह रहा हूं। अब क्वेश्चन को समझते हैं, क्या कह रहे हैं। एक आयताकार मैदान का विकर्ण 15 मीटर है। एक आयत ड्रॉ कर देते हैं हम। इसका जो विकर्ण है ये कितना है, ये 15 मीटर है। इसका क्षेत्रफल 108 मीटर square है। इसका जो क्षेत्रफल है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, ये कितना है, ये 108 है। यहां पर आपको विकर्ण दिया है, आपको इसका परिमाप बताना है, यानी कि ये सारी चीजें आपको बतानी है। तो मान लेते हैं लेंथ है और ये ब्रेथ है, आपको इसका विकर्ण दिया है। तो कैसे सॉल्व करेंगे हम इसे? हमें कुछ भी इंफॉर्मेशन यहां पे कंप्लीट नहीं दी है, लेंथ और ब्रेथ में कोई भी रिलेशन नहीं पता है हमें, क्योंकि बाकी के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें हमेशा आपको बता देते हैं कि लेंथ जो है वो ब्रेथ का 3 गुना है, इस तरह से आपको बता दिया जाता है। इसमें नहीं बताया है, तो यहां पे हमें रिलेशन यहां पे बनाना पड़ेगा इनके बीच में। कैसे बनाएंगे? तो देखिए, आयत का जो प्रत्येक कोण होता है वो 90 डिग्री होता है, यानी कि हम यहां पे पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। पाइथागोरस थ्योरम आपकी ये कहती है कि जो हाइपोटेनस का square है वो किसके बराबर होगा, इन दोनों लेंथ और ब्रेथ के square के बराबर होगा। यानी कि लेंथ का square प्लस में ब्रेथ का square किसके बराबर होगा, इस 15 के square के बराबर, यानी कि 15 का square कितना होता है, 225। तो पहली चीज आप ये समझ गए। लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ आपको दिया है 108। ठीक है, अब यहां पे मैं एक फॉर्मूला लगाता हूं, ध्यान से समझना। मैं लिख रहा हूं यहां पे लेंथ प्लस ब्रेथ का होल square, यानी कि ए प्लस बी का होल square किसके बराबर होता है, लेंथ का square प्लस ब्रेथ का square plus two L B. ये चीज आप समझ गए, ए का square प्लस बी का square plus two A B, same वही वाला फॉर्मूला मैंने लगाया है। अब मुझे यहां पे किस किस की वैल्यू पता है, देखिए मुझे इसकी वैल्यू पता है, L square plus B square की वैल्यू मुझे पता है 225, पता है ना मेरे को, प्लस एल बी की वैल्यू भी मुझे पता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ की वैल्यू है 108, 108 का डबल कर दो, इसके आगे दो लगाए ना, यानी इसका डबल कर दो तो ये हो गया आपका 216। ये किसके बराबर आ गया? एल प्लस बी के होल square के बराबर। अब इन दोनों को अगर हम प्लस करते हैं 225 और 216 को, ये आएगा आपका 441। इस square को हटा के मैं यहां पे लगा देता हूं अंडर रूट में, 441 का अंडर रूट होता है 21, यानी मेरे पास किसकी वैल्यू आ गई? L plus B, length plus breadth की वैल्यू आ गई मेरे पास 21। समझ गए आप, यहां तक समझ गए? अब अगर ये 21 आ गई तो आपसे PERIMETER पूछा है, PERIMETER का फॉर्मूला होता है two bracket L plus B, यानी 21 का डबल कर दो, 42 मीटर इज द आंसर. तो गाइज ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन आप अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ शेयर करके देखना कि कितने बच्चे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन की ट्रिक हर बच्चे को नहीं पता होती। ठीक है, तो 42 मीटर इसका आंसर आया है। इस क्वेश्चन को आप खुद भी सॉल्व करके देखना। ठीक है, चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन पे अब हम चलते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन आपसे क्या कह रहे हैं, एक आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन रेशो दो है। तो रेशो आपको पहले ही दे दिया है। यदि मैदान का क्षेत्रफल 486 वर्ग मीटर है तो मैदान का परिमाप आपको बताना है। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, हम मान लेते हैं कि जो इसकी लंबाई होगी वो कितनी होगी, थ्री एक्स होगी, और जो चौड़ाई होगी वो टू एक्स होगी। आपको इनका क्षेत्रफल दिया है, तो अगर हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करते हैं लेंथ की और ब्रेथ की, तो ये हमें दिया है 486। मल्टीप्लाई करके क्या आएगा, सिक्स एक्स square, तीन दूनी छह, एक्स square चार सौ छियासी आ गया। तो एक्स square की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पे, छह अट्ठे अड़तालीस, छह एकम छह, यानी 81 आ गई। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई रूट एटी वन, यानी कि नाइन आ गई आपके पास एक्स की वैल्यू। तो अब आप अपनी यहां से लेंथ और ब्रेथ निकाल लीजिए। लेंथ कितनी थी आपकी थ्री एक्स, यानी नौ तिया सत्ताईस, ब्रेथ कितनी थी टू एक्स, नौ दूनी अट्ठारह। आपके पास ये दोनों भी आ गई। आपसे PERIMETER पूछा है तो इन दोनों को प्लस कर दो और उसका डबल कर दो। 27 और 18 होते हैं आपके 45, 45 का डबल करोगे 90 इज द आंसर, 90 मीटर आपका आंसर आ गया। तो ऑप्शन सी यहां पे सही हो गया। समझ गए आप? ये बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है, बस आपको इनकी प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सेवंथ क्वेश्चन पे। गाइज एक चीज और, इस टॉपिक से टोटल 5 क्वेश्चन पूछे गए थे 2018 के एग्जाम में, और पिछली वीडियो में मैंने आपको ये क्वेश्चन नंबर तक बताए थे। तो गाइज काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक की आप प्रैक्टिस जरूर करें, क्योंकि इसमें ना मोस्टली क्या आती है, इसमें सारा कैलकुलेशन वाला पार्ट है, और कैलकुलेशन की स्पीड आपकी बढ़ेगी तब जब आप प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करेंगे। ठीक है, तो कोई भी बुक ले लीजिए, उससे आप प्रैक्टिस जरूर करते रहिए। ठीक है, चलिए सेवंथ क्वेश्चन पे आ गए हम। सिंपल सा ही क्वेश्चन है, क्या कह रहे हैं, एक कमरा 35 मीटर लंबा है और 20 मीटर चौड़ा है। ठीक है, कोई भी कमरा है वो 35 मीटर लंबा है और 20 मीटर चौड़ा है।
फर्श पर 15 मीटर वर्गाकार कालीन बिछाया गया है। तो देखिए कुछ इस तरह से सिचुएशन बन रही है कि एक हमारा कमरा है, ठीक है, और ये 35 मीटर लंबा है और 20 मीटर चौड़ा है, और उसमें ना 15 मीटर का जो कालीन बिछाया गया है, कुछ इस तरह से कालीन बिछा दिया गया है, ठीक है, यानी कि ये भी 15 है और ये भी 15 है, वर्गाकार है तो सारी साइड इसकी 15-15 ही होंगी। आपको बताना है उस कमरे का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिस पर कालीन नहीं है, यानी जहां पर कारपेट नहीं बिछाया गया है, तो यानी कि आपको ये वाला AREA निकालना है। तो देखिए हम क्या करेंगे, हम पहले पूरे रूम का AREA निकाल लेते हैं, ठीक है। तो वो क्या होगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, यानी कि 35 की 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कमरे का AREA आ गया 35 और 20 700, ये AREA आ गया कमरे का। अब कारपेट का जो AREA वो कितना होगा, वो होगा आपका 15 गुणा में 15, ठीक है, साइड गुणा साइड, ये आ गया आपका 225। अब जो AREA बच गया दोनों को माइनस कर दो, 700 में से आप 225 को माइनस कर दो, यानी जिस AREA में कारपेट नहीं है ना तो वो AREA निकल के आ जाएगा। 700 में से 225 गए, कितने बचे आपके, 475 बच गए, तो ऑप्शन सी सही हो गया। 475 मीटर square ऐसा AREA है जहां पर कालीन नहीं बिछाया गया है, विच इज नॉट कार्पेटेड। समझ गए आप, सिंपल सा क्वेश्चन था ये तो। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन भी बिल्कुल सिंपल है। क्या कह रहे हैं, if the diagonals of two squares are in the ratio of one ratio five then what is the ratio of their areas. यानी टू स्क्वायर्स हैं, टू स्क्वायर्स हैं, कोई भी आपके दो स्क्वायर्स हैं, इनके जो डायगोनल हैं, डायगोनल का रेशियो क्या है, वन इज टू फाइव है। आपको इनके AREA का रेशियो निकालना है, इनके क्षेत्रफल का रेशियो निकालना है। तो अगर आपको डायगोनल पता है तो इनके AREA कैसे निकालते हैं हम, मैंने अभी आपको बताया था, एक बटा दो डी का square, डायगोनल का square करना होता है, वन बाय टू डायगोनल का square, इसको हम मान लेते हैं डी वन, इसको हम मान लेते हैं डी टू, लेकिन ये तो हमें दिया है, ये है वन और ये है फाइव, ठीक है। आप इसे एक्स भी मान सकते हैं, वन एक्स फाइव एक्स, जो मर्जी मान लो, क्योंकि ये कैंसिल ही हो जाना है। तो हमें इनका रेशियो ही निकालना है ना। तो देखिए वन बाई टू से तो वन बाई टू ही कट गया, तो यानी आप खाली डायगोनल का square कर दीजिए, वन का square करेंगे तो वन ही आएगा, फाइव का square करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा। तो ये किसका आ गया हमारा, ये AREA का रेशियो आ गया हमारा। तो AREA का रेशियो आया तो फिर कौन सा सही होगा, ऑप्शन सी यहां पे सही हो जाएगा। समझ गए आप। आप इन क्वेश्चंस के आंसर खुद सॉल्व करके देखें, आप अपना कॉपी पेन तैयार रखें और खुद सॉल्व करके देखें, तभी बात बनेगी, ठीक है। चलिए चलते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन भी बिल्कुल सिंपल है, ज्यादा समझाने वाली बात नहीं है। वीडियो को पॉज कर दीजिए और खुद सॉल्व करके आंसर बताइए।
क्या कह रहे हैं आपसे? टेन रूट टू सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के विकर्णों की लंबाई का योग ज्ञात कीजिए। इंग्लिश में पढ़ देता हूं आपके लिए, find the sum of the length of the diagonals of a square with side this. आपको साइड दी गई है ये, ठीक है। आपको इनके जो डायगोनल होते हैं, किसकी बात कर रहे हैं हम, square की बात कर रहे हैं, तो आपके लिए पहले मैं एक square ड्रॉ कर देता हूं। बताइए इसमें डायगोनल कितने हो सकते हैं? इसमें सिर्फ और सिर्फ आपके दो ही डायगोनल होते हैं। चाहे आपका rectangle है, square है, कोई भी आपकी फोर साइड वाली फिगर है तो उसमें दो ही आपके डायगोनल हो सकते हैं। आपको इनका टोटल निकालना है, यानी इस वाले डायगोनल का और इस वाले डायगोनल का टोटल निकालना है। तो एक चीज आपको पता होगी, जो square होता है ना, उसके डायगोनल दोनों बराबर होते हैं। और साइड आपको दिया है यहां पे कितनी, टेन रूट टू। तो साइड आपको दी है, यहां पे साइड आपको दी है, तो डायगोनल की वैल्यू क्या होगी? डायगोनल की वैल्यू होती है ए रूट टू। अगर साइड हमारी ए है तो डायगोनल कितना होगा, ए रूट टू, उसके साथ में रूट टू और ऐड हो जाएगा। साइड यहां पे क्या दी है, ten root two, ten root two, इसके साथ में क्या होगा, रूट टू की और मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो रूट टू की रूट टू से मल्टीप्लाई होगी, ये हो जाएगा टू, और टेन आपका ऑलरेडी है, तो 20 सेंटीमीटर का आपका एक डायगोनल आ गया, 20 सेंटीमीटर का। तो अगला भी 20 होगा, 20 और 20 40 सेंटीमीटर आपका आंसर। समझ गए आप? देखिए मुझे लग रहा है कि मैंने ऑप्शन सी ही अधिकतर आंसर सही रखा है, तो आप इस चीज को माइंड मत करना, आप सारे क्वेश्चन को खुद सॉल्व करके देखना। ये जो सारी पीपीटी होती है ना बच्चों, मैं खुद ही बनाता हूं, तो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा हो जाता है कि मैं अधिकतर ऑप्शन सी ही रख दिया है, अगली बार मैं इसको चेंज करके ए बी सी कोई सा भी रख दूंगा, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे अब हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 पे। गाइज ये जो क्वेश्चन है ये आपका थ्री डी शेप का क्वेश्चन है। थ्री डी शेप जिसमें आपकी लेंथ भी है, ब्रेथ भी है और आपकी हाइट भी होगी, तीनों चीज होंगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं। एक कमरे के फर्श का परिमाप 18 मीटर है। कोई कमरा है और जो उसका फर्श है उसका PERIMETER कितना है, 18 मीटर है। आपको जब इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हमेशा ना जो आपका रूम होता है, आपके घर का कमरा होता है ना, उसे इमेजिन करा करो कि उसका जो फर्श है उसका PERIMETER है 18 मीटर, उसकी जो ऊंचाई है वो कितनी है, 3 मीटर, यानी जो कमरे की आपकी हाइट है वो कितनी है, 3 मीटर है। कमरे की चार दीवारों का क्षेत्रफल क्या होगा? तो देखिए मैं आपके लिए ड्रॉ करता हूं, यहां पे कोशिश करता हूं कि आपके लिए वैसी ही चीज ड्रॉ हो पाए। देखिए तो ये तो आपका फर्श हो गया, फर्श का PERIMETER आपको दिया है 18 मीटर और इसकी जो हाइट आपको दी है ये दी है आपको 3 मीटर। आपको कमरे की चार दीवारों का क्षेत्रफल निकालना है, यानी ना तो आपको छत का निकालना है ना फर्श का निकालना है, आपको इन चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकालना है। चार ऑप्शन आपके लिए दिए हैं, 27, 42, 54 और 108।
आप इस क्वेश्चन को खुद सॉल्व करके देखें, ठीक है, नहीं तो अगली वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। इसमें आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला लगाना होता है, चार दीवारों के लिए एक फॉर्मूला होता है टू ब्रैकेट में L प्लस बी इंटू में H। L प्लस बी इसकी वैल्यू आपको दी है, PERIMETER की आपको वैल्यू दी है 18, ठीक है, H की वैल्यू है आपकी 3, तो 18 थ्री जा आपको पता ही आंसर, तो जल्दी से आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैंने आपके लिए एक्सप्लेन भी कर दिया, ठीक है। तो गाइज ये थे आज के आपके टोटल 10 क्वेश्चन। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया कीजिए कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, ठीक है। चलिए, thank you so much guys.